आइए इस वीडियो में हम तीन स्टॉक्स का डिस्कशन करते हैं जिसमें आज बहुत अच्छी वॉल्यूम्स के संग हमें ब्रेकआउट देखने को मिला है। तो हम देखेंगे कि अब इसमें हमारी ट्रेडिंग स्ट्रेटेजी क्या होनी चाहिए। मैं आपको ये भी बताना चाहता हूं कि इंट्राडे और स्विंग ट्रेडिंग के लिए हमारा telegram channel है, वहां पर हम एडवांस्ड एनालिसिस के बाद सजेशंस देते हैं, आप उसे एक बार जरूर ज्वाइन करिएगा, लिंक में है। हम sebi registered नहीं हैं और हमारे वीडियोस केवल educational purpose के लिए होते हैं। आप investment से पहले अपनी एनालिसिस जरूर करिएगा। आइए दोस्तों अब हम चर्चा शुरू करते हैं। तो दोस्तों काफी आप कह सकते हैं आज काफी उम्मीद थी फैक्ट, भारत डायनेमिक्स और हिकाल की ये अच्छे मूवमेंट्स हमें दिखाएंगे। तो इसने सही में आज काफी ज्यादा अच्छी बुकिंग हमें दिखाई थी। तो हिकाल की मैं बात करूं तो अभी भी इसमें एनालिस्ट बाई रेटिंग दे रहे हैं। Stock double for, for, double bottom formation बना रहा है, काफी गिर चुका है अपने टॉप से, तो इस वजह से लोग इसको कह रहे हैं कि इसमें आप अच्छा भी मिल सकता है आपको प्राइस। तो इन्होंने 380 390 तक का कल का बोला था कि जा सकता है और स्टॉक ने आज इस लेवल को क्रॉस कर दिया है। एक जो अच्छी न्यूज आई थी दोस्तों वो ये आई थी कि आ, इनके जो फाउंडर है इन्होंने उसमें कंपनीज के काफी शेयर्स खरीदे हैं। तो जब फाउंडर कोई कंपनी के शेयर खरीदता है तो उसे हमेशा पॉजिटिवली लिया जाता है market में। साथ ही दोस्तों इनकी जो मैनेजमेंट की कमेंट्री आई थी वो भी काफी ज्यादा अच्छी आई थी, इनके जो सीडीएमओ ने कहा था तो एपीआई बिजनेस में, तो इनका सब कुछ दोस्तों आ, आ, अच्छा वो कहा जा रहा है कि इनके जो भी मे, मेन पैरेलल्स है सीडीएमओ और एपीआई बिजनेस, तो उसमें इनको लग रहा है कि ये लोग अच्छा करेंगे। तो पॉजिटिव कमेंट्री आ रही है, शेयर्स भी फाउंडर खरीद रहे हैं, तो सब कुछ पॉजिटिव है। एक बस दोस्तों जो आज के इसमें रहा कि अच्छी वॉल्यूम्स में ट्रेडिंग तो हुई बट डिलीवरी परसेंटेज काफी कम रहा, केवल दस परसेंट का। तो दस परसेंट, दस बारह परसेंट स्टॉक भागा, बट डिलीवरी परसेंटेज अगर पंद्रह से बीस परसेंट के बीच रहता तो सही रहता। हालांकि स्टॉक अभी अपने 52 वीक हाई था 595, उससे बहुत दूर है। जो लो था 212 उससे ये काफी ऊपर आ चुका है, तो बीच में चल रहा है अपने 52 वीक लो और हाई के। चार्ट पे मैं देखूं दोस्तों तो स्टॉक ने रिसेंट का जो हाई बनाया था 400, आज उसके ऊपर सक्सेसफुली क्लोजिंग दे दी है और वॉल्यूम्स भी काफी अच्छी है। तो ये था इसका ब्रेकआउट लेवल, इसके ऊपर इसने गया है। तो मेरा मानना है आप दोस्तों इसमें यहाँ का थ्री सेवेंटी रुपीज का एक स्टॉप लॉस लगा के पोजीशन बना सकते हैं। अपसाइड टारगेट्स की मैं बात करूं दोस्तों तो पहला अपसाइड टारगेट्स निकल के आ रहा है फोर फिफ्टी सिक्स रुपीज के आसपास, और अगर फोर फिफ्टी सिक्स रुपीज का इसने तोड़ा तो फिर हम इसमें यहाँ पे ये हो गया हमारा पहला टारगेट फोर फिफ्टी के बाद, उसके ऊपर ब्रेकआउट हुआ तो फाइव सिक्सटी एट तक भी स्टॉक जा सकता है। तो आप अकॉर्डिंगली अपनी ट्रेडिंग स्ट्रेटेजी प्लान आउट करिएगा। अच्छी वॉल्यूम्स इसमें, इसमें आज काफी ट्रेडिंग हुई है। साथ ही दोस्तों GUJARAT PIPAVAV उतना पॉपुलर शेयर नहीं है, बट आज इसमें हमें बहुत अच्छी वॉल्यूम्स में शेयर देखने को मिली है और इनके जो नॉर्मल ट्रेडिंग रहती है उसके कंपैरिजन में बहुत भयंकर वॉल्यूम जंप थी। ये देखिए कितने टाइम के बाद इन्होंने इतनी भयंकर जंप दिखाई है, वन ईयर में भी नहीं दिखाई है, फाइव ईयर में देखिए इन्होंने लास्ट टाइम इतनी ऐसी जंप सात जून दो हज़ार इक्कीस को दिखाई थी।
तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, तो ये सारी चीजें हैं, काफी अच्छा आज इसमें मिला है लोगों को रिटर्न। साथ ही दोस्तों इस स्टॉक के फंडामेंटल्स की बात करें तो लार्ज कैप फंड्स इसको काफी ज्यादा होल्ड करना चाह रहे हैं। तो ये सारी चीजों की वजह से दोस्तों इस स्टॉक में आप अगर देखेंगे तो इसका भी नाम रहता है। तो ओवरऑल फंडामेंटल्स इस स्टॉक को अच्छा माना जाता है। आईसीआईसीआई डायरेक्ट ने इसे करीब तीन चार महीना पहले एक सौ दस रुपए का टारगेट प्राइस दिया था, तो ये उस टाइम अचीव हो गया था और अब दोबारा लग रहा है कि वहां तक ये स्टॉक आज गया तो फिर वापस थोड़ा सा लौट आया, क्योंकि एक अब इसका जो नेक्स्ट टारगेट है दोस्तों वो यहाँ का हमारा रहेगा एक सौ बीस रुपए का। तो इसमें आप एक सौ बीस रुपए का पहला टारगेट, एक सौ दस रुपए का पहला टारगेट, और अगर एक सौ बीस के ऊपर ब्रेकआउट दिया तो आप एक सौ पचास तक इस स्टॉक में एम करके चल सकते हैं। स्टॉप लॉस के लिए मैं ये दोस्तों ये वाली एक ट्रेंड लाइन बनाना चाहूंगा, उसका देखते हैं क्या स्टॉप लॉस निकल के आ रहा है यहाँ कहीं। तो स्टॉप लॉस दोस्तों आप इसमें नाइन्टी रुपीज के आसपास का मेंटेन करके चलिएगा। तो रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो बहुत ज्यादा अच्छा नहीं है, तो मैं पर्सनली इस स्टॉक में पोजीशन नहीं बनाऊंगा। हिकाल मेरे लिए ज्यादा फेवरेबल लग रहा है अभी तक। आइए दोस्तों अब हम REC की अगर बात करें दोस्तों तो क्रिस वुड जो है काफी बड़े इन्वेस्टर है, तो इन्होंने REC में लॉन्ग टर्म पोर्टफोलियो में ऐड करवाया है और एचडीएफसी बैंक और बजाज फाइनेंस को बोला है थोड़ा सा डिक्रीज किया जाए। साथ ही इकोनॉमिक टाइम्स ने इसे one of the best brands भी बोला था कुछ टाइम पहले। आ, इनकी देखिए दोस्तों डिलीवरी परसेंटेज देखिए चालीस परसेंट का डिलीवरी परसेंटेज, बेहतरीन डिलीवरी परसेंटेज। हालांकि स्टॉक ने आज अपना 52 वीक हाई बनाया था, 52 वीक लो इसका अस्सी रुपीस का है। ये स्टॉक आपको डिविडेंड भी साल में पाँच से दस परसेंट के बीच दे देता है, जो कि अच्छी चीज है इस स्टॉक में। बेहतरीन डिलीवरी परसेंटेज रहा है। और यहाँ देखिए इस स्टॉक ने भी अच्छी वॉल्यूम्स के साथ आज हमें ब्रेकआउट देखने को मिला है। तो ये देखिए इसलिए इसने यहाँ एक सौ पंद्रह रुपए के ऊपर अच्छा ब्रेकआउट दिया है। हमारा जो छोटा सा एक हम स्टॉप लॉस मेंटेन करेंगे इसमें, जो आज यहाँ पर मैं ये वाला एक स्टॉप लॉस अच्छा लग रहा है, जो रिसेंट का लो था एक सौ दस रुपए के आसपास का आप एक स्टॉप लॉस मेंटेन करके इस स्टॉक में चल सकते हैं। आइए अब एक बार हम इसके अपसाइड टारगेट्स देख लेते हैं। तो अगर यहाँ से स्टॉक ने ब्रेकआउट दिया तो फिर दोस्तों इसका जो अपसाइड टारगेट पहला निकल के आ रहा है वो वन ट्वेंटी सेवन रुपीज के ऊपर निकल के आ रहा है, और वन ट्वेंटी सेवन के ऊपर अगर ये स्टॉक गया तो फिर इसमें बहुत बड़ा ब्रेकआउट आ जाएगा पिछले पांच सालों का। तो फिर ये स्टॉक में हमें बहुत जल्दी अच्छी जंप देखने को मिल सकती है अगर ये स्टॉक ने वन ट्वेंटी सेवन का लेवल क्रॉस किया। तो वन ट्वेंटी सेवन का लेवल अगर क्रॉस किया तो फिर ये वन फोर्टी और वन सिक्सटी के लेवल्स बहुत जल्दी जा सक, दिखा सकता है। आप ओवरऑल देखेंगे दोस्तों तो स्टॉक दिखा रहा है कि इसने कोई रिटर्न नहीं दिया है, तो बस इसके जो रिटर्न रहे वो आप मान के चलिए डिविडेंड के रहे हैं पिछले दस सालों में। स्टॉक की प्राइस मोर और लेस वैसे ही मूव कर रही है। कितना देखिए रेंज बाउंड है, साठ रुपए इसका लोअर लेवल है और एक सौ चालीस एक सौ साठ इसका अपर लेवल है। तो ये थी मेरी एनालिसिस। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। आप हमें लाइक और सब्सक्राइब कीजिए, सोशल मीडिया स्पेशली टेलीग्राम पे फॉलो करिए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया दोस्तों। आपका दिन शुभ हो। धन्यवाद दोस्तों। अपने विचारों को भी कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिए।